अगर आप डेबिट और क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए एक बड़ी खबर सामने आ रही है। बता दें कि 31 दिसंबर 2019 से पहले अगर आपने अपने पुराने डेबिट या क्रेडिट कार्ड को नहीं बदलवाया तो आपका कार्ड ब्लॉक हो जाएगा। दरअसल सभी बैंक मैग्नेटिक स्ट्राइप वाले कार्ड को बंद करने जा रहे हैं। इस समय दो तरह के डेबिट और क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल किया जा रहा है। पहला कार्ड मैग्नेटिक स्ट्राइप वाला और दूसरा चिप वाला कार्ड होता है, लेकिन अब मैग्नेटिक स्ट्राइप वाले कार्ड को बैंक बंद कर रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कार्ड को बदलवाने की तारीख आरबीआई ने 31 दिसंबर दी है। ये कदम लाखों ग्राहकों की सुरक्षा में ध्यान में रखकर उठाया गया है। आरबीआई के मुताबिक मैग्नेटिक स्ट्राइप वाले कार्ड अब पुरानी टेक्नोलॉजी हो चुकी है, जिसके चलते बैंक ने ऐसे कार्ड बंद करने का फैसला लिया है। इन कार्ड्स की जगह ईएमवी चिप वाले कार्ड को बनाया जा रहा है, जो आज की टेक्नोलॉजी की मदद से आपके खाते की डिटेल्स को सुरक्षित रखेंगे। यदि आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के ग्राहक हैं तो आपके लिए ज़रूरी है कि आप जल्द से जल्द अपना कार्ड बदल लें, क्योंकि एसबीआई मैग्नेटिक स्ट्राइप एटीएम को ब्लॉक कर रहा है। बैंक अपने ग्राहकों के लिए पुराने मैग्नेटिक स्ट्राइप कार्ड को चिप वाले कार्ड से रिप्लेस करने का नोटिफिकेशन भी जारी कर चुका है। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.